कि सीरीज बोर्ड से कोई भी सामान कैसे चेक करते हैं, सीरीज बोर्ड से कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक पार्ट कैसे चेक करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए हुए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक सीरीज बोर्ड होना चाहिए। अगर सीरीज बोर्ड नहीं है तो सीरीज बोर्ड कैसे बनाते हैं तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से जाकर आप देखकर एक सीरीज बोर्ड बना लीजिएगा। तो कोई भी सामान चेक करने के लिए सीरीज बोर्ड तो आपको होना चाहिए। उसके बाद एक छोटा सा तार होना चाहिए, जो देख सकते हैं यहाँ टू पिन हम टॉप जोड़े हुए हैं, इधर पूरा तार खुला है, दो वायर है देख सकते हैं, माइनस और प्लस का। तो इस तरह हम प्लग लगाकर इसको हम शॉर्ट करके देख सकते हैं कि मेरा सीरीज बोर्ड काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इस तरह देख सकते हैं ये काम कर रहा है। उससे पहले दोस्तों हम आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दें, चेक करने के दौरान हो सकता है आपको खतरा का सामना करना पड़े, आपको हाई वोल्टेज का करंट भी लग सकता है। इसलिए जो भी आप चेक कीजिएगा सावधानी से चेक कीजिएगा। पहले चलिए एक हम चार्जर ले लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा तो ये 12 वोल्ट 3 एम्पियर में चार्जर है, ये खराब चार्जर है। कोई भी पर्सन अगर लाता है कोई सामान बनवाने के लिए तो इसको कैसे चेक करते हैं, तो इसको तार लगाकर इस पर सटाकर भी हम चेक कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ 5 पिन हम socket लगाए हुए हैं, socket में लगाकर भी इसको चेक कर सकते हैं। तो ये खराब चार्जर है, इसको कैसे हम चेक करेंगे, तो सबसे पहले इसको हम लगाएंगे अपने सीरीज बोर्ड में। बोर्ड में लगाकर स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं 100 वाट की बल्ब ग्लो करने लगी। यानी दोस्तों ये चार्जर है ना पूरी तरह शॉर्ट है। अगर इसको मेन बोर्ड में हम लगाते ना तो ये ब्लास्ट हो जाता, बहुत जोर से धमाका देता, या कहीं ज्वाइन पर से तार जल जाता, या जहीं कहीं पे पतला तार रहता वो भी जल जाता। तो इसको पहले सबसे पहले आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक या इलेक्ट्रिक पार्ट को आप सीरीज बोर्ड में जरूर चेक कीजिए, उसके बाद आप मेन में लगाइएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हम लगाकर ऑन किए 100 वाट की बल्ब फुल रोशनी में ग्लो करने लगी। तो इसका मतलब कि ये शॉर्ट है। चलिए इसको हम खोलकर देखते हैं। तो यहाँ पर जब हम इसको खोलेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जलकर पूरी काला काला हो गया है, यानी ये शॉर्ट कर गया है। जिसके चलते जब भी हम इसको चेक करेंगे ना ये 100 वाट की बल्ब ग्लो करेगा, और डायरेक्ट हम लाइन में अगर लगा देंगे ना तो हो सकता है ब्लास्ट कर जाए, शॉर्ट सर्किट लग जाए दूसरे जगह। इसलिए यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरी तरह जल चुकी हुई है, इसमें जो पीएफ लगाया हुआ है, डायोड लगाया हुआ है, सब शॉर्ट कर गया है। तो इस तरह कोई भी आप चार्जर हो गया या कोई भी सामान हो गया उसको बहुत आसानी से आप सीरीज बोर्ड में चेक कर सकते हैं।
जैसे मान लीजिए कि हमारे पास अगर कोई LED बल्ब आता है तो उसको कैसे चेक करेंगे। जैसे ये मेरे पास 9 वाट की LED बल्ब है, ये ठीक है, लेकिन आपको हम चेक करके बताएंगे। अगर आपके पास होल्डर होगा तो ठीक है, नहीं होल्डर है तो वो भी हम चेक करने की आपको तरीका बतलाएंगे। तो देख सकते हैं मेरे पास एक होल्डर बनाए हुए हैं बल्ब को चेक करने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इस बोर्ड में जो सीरीज बोर्ड है उसमें लगा देंगे और इस बल्ब को हम लगाकर इसमें चेक करेंगे। यहाँ पे लगा दिए, उसके बाद स्विच को ऑन करेंगे। तो यहाँ पे देखिएगा तो ये मेरा 9 वाट की LED बल्ब जल रहा है, लेकिन 100 वाट की बल्ब में कोई भी ग्लो नहीं हो रहा है, कुछ भी उसमें रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, यानी ये बल्ब ठीक है। अगर यहीं पर ये खराब होता, शॉर्ट होता, तो जैसे इसमें लगाते तो ये बल्ब नहीं जलता और मेरा 100 वाट की बल्ब जलने लगता। तो इस तरह LED बल्ब को आप बहुत आसानी से चेक कर सकते हैं। उसके बाद अगर हमको पंखे की कॉइल चेक करना हो, कोई भी पंखा की कॉइल हो या किसी भी प्रकार का कॉइल हो, तो उसको कैसे चेक करेंगे ये भी हम आपको चलिए बताते हैं। ये कूलर मोटर की कॉइल है, इसमें दो तार इधर निकला हुआ है और दो तार इधर निकला हुआ है। इसको चेक करना है कि ये सही है या खराब है। इसको कैसे चेक करेंगे, तो इसको चेक करने के लिए आपको सीरीज बोर्ड की जरूरी पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बताए थे कि कुछ तार को और प्लग की आपको जरूरी पड़ेगा। तो इस तरह इसमें हम लगा देंगे, स्विच अभी ऑफ कर देते हैं। उसके बाद हम इसको ऑन कर देंगे। ऑन करने के बाद हम कुछ इस तरह इसमें तार लगा लेते हैं ताकि उधर से हमको लगाए हुए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, इधर से लाकर इधर से लाकर हम दोनों तार। लेकिन इतना ध्यान रखना चाहिए कि ये तार कभी आपके हाथ में नहीं सटना चाहिए, नहीं तो आपको हाई वोल्टेज का करंट लग सकता है। तो यहाँ पे हम इसको सटा कर चेक कर लेंगे, सीरीज बोर्ड काम कर रहा है। तो इसको चेक करने के लिए सबसे पहले इसमें ता, चार तार निकला हुआ है, चारों तार में कोई भी तार आपको हाथ में नहीं ठेकना चाहिए। नहीं, ये दो तार है जो हम डायरेक्ट लाइन से लिए हुए सीरीज बोर्ड से, ये भी तार आपको हाथ में नहीं ठेकना चाहिए। इतना बात को आपको ध्यान रखते हुए इसको चेक करना चाहिए। तो चलिए यहाँ पे देखिएगा, तो हम दो जो ब्लू कलर है पहले उसमें सटाते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा सटा रहे हैं तो हल्का सौ वाट की बल्ब ग्लो कर रहा है, यानी ये जो लाइन है ना बिल्कुल ठीक है। फिर हम जो पीला वाला तार है, दोनों पीला वाला में हम इसको सटा कर देखेंगे तो यहाँ देख सकते हैं कुछ ज्यादा में ये ग्लो कर रहा है, यानी ये जो तार लगाया है, ये लूप जो लगाया हुआ है ये बिल्कुल ठीक है, ये कॉइल वर्किंग कंडीशन में है। अब इसमें आपको चेक करना है कि इसका बॉडी अर्थ तो कहीं नहीं है। अगर इसमें हम लाइन देते हैं तो बॉडी में अगर करंट आ जाएगा तो पूरी पंखा में करंट फैल जाएगा। तो उसको कैसे चेक करना है, तो कोई भी जैसे कोई भी चारों तार में से एक तार पर आप एक तार को इस तरह जो सीरीज से लाए हुए हैं उसको इस तरह सटाइएगा। यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, हम दिखा रहे हैं ये मेरा दो सीरीज बोर्ड का तार हो गया और इसको एक पंखे की तार से लेकर इस बॉडी पर सटाना है। यहाँ ध्यान से देखिएगा, इस बॉडी पर सटाइएगा तो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, यानी दोस्तों ये बिल्कुल ठीक है। फिर हम दूसरे तार में यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू वाला में सटाकर इस तरह हम चेक कर ले रहे हैं, लेकिन कोई भी तार आपको हाथ में नहीं सटना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, यानी दोस्तों ये कॉइल जो है ना बिल्कुल ठीक है, ये वर्किंग कंडीशन में है। तो इस तरह बहुत आसानी से किसी भी पंखे की कॉइल, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक पार्ट, चार्जर हो, फ्रिज हो, कूलर हो, कुछ भी आप बहुत आसानी से इस तरह आप चेक कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।